हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन पर क्लिक कीजिए नए नए वीडियोज देखने के लिए नवशकार दोस्तो यूर हेल्थ डॉक्टर में आप सभी का एक बार फिट से स्वागत है दोस्तो मीट खाने के बाद भूल कर भी ना करें इन चीजों का सेवन नहीं तो हो सकता है या आपके लिए घातक आज पूरे विश्व में कई ऐसी लोग है जो मासाहारी है वह लोग अक्सर मीट मचली का सेवन किया करते हैं जिसे शरीर को काफी लाब मिलते हैं कई लोग रोजाना मीट का सेवन करते हैं ताकि वे अपने शरीर को फौलादी बना सकें कई लोग मीट खाते समय कुछ ऐसी गलतियां कर देते हैं जिससे उनके स्वास्त को काफी नुकसान हो सकता है वैसे ही कुछ ऐसी चीजे हैं जिसका सेवन मीट खाते समय भूल कर भी नहीं करना चाहिए इससे शरीर में कई घातक रोग हो सकते हैं मीट खाने से शरीर में काफी गर्मी आती है अगर आप मीट खाते समय कुछ ऐसी चीजों का सेवन करते हैं जिसे शरीर में ठंडग आती है उससे आपके शरीर में उल्टा रियक्शन हो सकता है आपने सुना होगा कि कभी भी एक साथ गर्म और ठंडे का सेवन नहीं करना चाहिए आज हम जिस चीज की बात कर रहे हैं उसका सेवन हर कोई रोजाना करता है हम दूद की बात कर रहे हैं जिसमें कैलशियम, विटामिन्स, मिनरल्स, इत्यादी तत्व पाए जाते हैं जो हमारे शरीर की हड्डियों और मास्पेसियों को मजबूत कर शारेरिक और मानसिक विकास करने मदद करता है दूद में अंटिबायोटिक गुण मौजूद होती हैं जो शरीर को ठंड़ करने का काम करता है इसलिए कभी भी भूल कर मीठ मचली खाने से पहले या बाद में दूद का सेवन नहीं करना चाहिए इससे आपके तवचा पर इंफेक्शन और पेट से जुड़ी समस्याएं हो सकती हैं तवचा रोग में आपको सफेद दाग हो सकते हैं जो कि एक घातक रोग है दोस्तो आज हमने आपको बताये कि मीठ के साथ आपको किस चीज कर सेवन नहीं करना है यदि आपको आज की जानकारी पसंद आई हो तो आप इसको अधिक सदिक लाइक और शेर करना न भूले और इसी प्रकार की वीडियोज देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूले क्योंकि हम इसमा अरवेदिक उपाईवन नुस्के लेकर आते हैं जो आपके स्वास्त को स्वास्त रखेंगे धन्यवाद